नमस्कार, आप देख रहे हैं H B N News. तो चलिए शुरुआत करते हैं पांच मिनट में पच्चीस खबरों की। कानपुर एनकाउंटर मामले में विनय तिवारी समेत सात लोगों को पुलिस कानपुर देहात कोर्ट लेकर पहुंची। एशिया कप रद्द होने के बाद I P L के बढ़े आसार, अब आई सी सी के फैसले का इंतजार। विकास दुबे के साथी प्रभात को फरीदाबाद में पकड़ा और कानपुर में एनकाउंटर। सी बी एस ई की तरह गुजरात बोर्ड भी करेगा नौवीं से लेकर बारहवीं तक का सिलेबस। शेयर मार्केट में एस ई बी आई की बढ़ेगी निगरानी। कंगना ने पूजा भट्ट से पूछा कि महेश भट्ट को सुशांत और रिया के रिश्ते में दिलचस्पी क्यों। आई जी की जांच में सही पाई गई सी ओ की चिट्ठी, की थी एस एच ओ विनय तिवारी की शिकायत। बढ़त के साथ शेयर बाजार की शुरुआत, सेंसेक्स डेढ़ सौ अंक मजबूत। जम्मू कश्मीर में बी जे पी नेता वसीम की हत्या पर बी जे पी अध्यक्ष नड्डा ने जताया दुख। चित्रकूट मामले में राहुल गांधी बोले कि क्या यही हमारे सपनों का भारत है। व्हाइट हाउस ने कहा कि अमेरिका चीन के खिलाफ अतिरिक्त कार्रवाई करने की तैयारी में है। इंडिया ग्लोबल वीक का आगाज आज, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देंगे उद्घाटन भाषण। सेना ने जवानों को फोन से Facebook समेत नवासी ऐप्स डिलीट करने को कहा। छत्तीसगढ़ में नक्सली कपल ने दंतेवाड़ा एस पी के सामने किया सरेंडर। बिहार के वैशाली से सांसद वीणा देवी हुई कोरोना पॉजिटिव, पटना के एम्स में भर्ती। तुतिनकोरिन विवाद मामले में मजिस्ट्रेट ने तीन पुलिसकर्मियों को तेईस जुलाई तक न्यायिक हिरासत में भेजा। दिल्ली के मुंडका स्थित गोदाम में लगी आग, तीस फायर टेंडर मौके पर मौजूद। जगदीप के निधन से दुखी बॉलीवुड सितारे, नम आंखों से दी कॉमेडियन को श्रद्धांजलि। इंग्लैंड के कप्तान रूट दूसरी बार बने पिता, सोशल मीडिया पर शेयर की तस्वीरें। कीवी दिग्गज ने कहा कि टाई होने पर ट्रॉफी साझा करें, ओ डी आई में सुपर ओवर की जरूरत नहीं। चौबीस घंटे में रिकॉर्ड पच्चीस हजार पांच सौ उनसठ मरीज बढ़े, देश में अब तक सात लाख उनहत्तर हजार केस। एक हजार जिलों में खुलेंगे खेलो इंडिया सेंटर, पहले चरण में एक सौ जिलों में खुलेंगे सेंटर। बी सी सी आई अध्यक्ष गांगुली ने कहा कि पैंतीस से चालीस दिन मिले तो I P L देश में ही होगा। अटॉर्नी जनरल विलियम ने कहा कि हमारी पुलिस अश्वेतों और श्वेतों के बीच भेदभाव करती है। अमेरिका में एक दिन में साठ हजार नए मामले सामने आए, इसके बावजूद भी सरकार स्कूल खोलने का दबाव बना रही।